डोक्टर मान सिंग सह आचारी बुगोल राज के महाविद्दाले जुन्दू आज का विशे है भूमी अपर्दन को परभावित करने वाले कारक भूमी अपर्दन के विभिन कार्णू के अलावा कुछ ऐसे कारक भी हैं जिन से भूमी अपर्दन में सायता मिलती है ये निम लिखित हैं एक नमबर अधिक वे कम वर्षा का वित्रन जिन छेत्रों में अधिक वर्षा होती है वहाँ पर बहते जल के द्वारा मिट्टी का कटाव होता है इसके उपरी दिन छेत्रों में कम वर्षा होती है, वहां बहती पवन के द्वारा मिट्टी का कटाव होता है दो नमबर, भूमी का ढाल, जिन छेत्रों में भूमी का ढाल ज्यादा होगा, वहां पर मिट्टी का कटाव उतना ही ज्यादा होगा क्योंकि डालू भागों में भैत्य जल तीवर गती से भहेगा इसके साथ डालू भागों में जो मिट्टी की सनचना है उसके कारण से वहाँ पर मिट्टी उचाई से निचाई की तरफ खिशकना प्रारम कर देती है यही कारण है कि मैदानी या समतल भागों में मिट्टी का कटाव कम होता है ढालू भागों में मिट्टी का कटाव अधिक होता है ती नमबर मिट्टी की परवर्ती भूमी अपरदन मिट्टी की परकरती पर भी निर्बर रहती है मिट्टी की सनचना कैसी है मिट्टी डिली परकरती की है या मिट्टी संक्थित परकरती की है यदि मिट्टी डिली परकरती की है तो वहाँ पर मिट्टी का कटाव ज्यादा वनस्पती का आवरण अधिक है, वहाँ पर अपरदन कम होता है, जैसे गन्य जंगल अपरदन को कम करते हैं, पेडू की जड़ें मिटी को कटनी से रोकती हैं, रेत को मजबूत बनाये रखती हैं, मिटी को डिहला होनी से बचाती हैं, ऐसी इस्तती में पवन और पानी के कटा पानी के द्वारा कटाव नहीं हो पाता है, भूमदे रेखिये वनू में वर्षा अधिक होनी के बावजूद भी वनस्पती का आवरण अधिक होता है, जिसके कारण मिटी का कटाव अधिक नहीं होता है, ऐसी मान देता है कि थार के मुरुस्तर में पहले अधिक वन थे, ल रहती पाउन के दौरा एक इस्थान से दूसरे इस्थान पर इस्थान दर्मत्रित होने प्रारम होगे जिसके कारण से मरुस्तल का परसार होता गया। पाउन मीट्यू की वेश्थान कभी कभी मीट्यू को डंग से काम मेंने लेने के कारण से भी मिट्ती की समस्याएं बढ़ती जाती हैं। अधिकतर एक ही फसले लेते हैं उन छेतरों में इस परकार की समस्याद देखी जा सकती हैं। जैसे कि हम जुमिक कर्षी के अंतरगत देख सकते हैं, जुमिक कर्षी में जंजाती विक्ती एक जगह पर लगातार एक ही फसल का उत्पादन करता रहता है, और जब यह लगातार चार्पाद साल तक कर लेता है, तो वह बूमी अनुपजाओ हो जाती है, जैसे ही वह बूमी करके दूसरे भागूं में जाकर के वनस्पती या जहार जंकार को साप करके खेद बनाता है, खेद बनाने के बाद में वनस्पती को काड़ता है या जलाता है, उसके बाद में उसके राग को मिट्टी पर विखेरता है और अपनी फसल लेना प्रारम कर देता है, तीन-चार प्रिद्रों में विबिन परकार की मीटियों का कटाव होता रहता है, जिसके प्रिनाम हम निम्न रूप में देश सकते हैं, एक नंबर पर लकड़ी और इंदन में की कमी, दो नंबर पर भूमी की उरुरासरती का विनास, तीन नंबर पर चरागा की कमी, चयार नंबर पर बालूरेत का इस्थानांतर हैं, साथ नंबर पर वर्षा की कमी और उच्छ स्थापमान, आठ नंबर पर मिट्टी का बंजर हो जाना, इस परकार के मिट्टी के कटाओं से समंदित परिणाम है।